शुरू हो गया है सोनपुर का मेला। इस बार मेले में क्या कुछ रहेगा खास? नमस्कार, मैं दिव्या, स्वागत है आपका आज के इस वीडियो में। हर वर्ष बिहार के सोनपुर में लगने वाला एशिया का सबसे बड़ा पशु मेला, जिसे लोग हरिहर क्षेत्र मेले के नाम से भी जानते हैं, यह एक बार फिर से सज धज कर तैयार हो चुका है। इस मेले का उद्घाटन बिहार के उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव द्वारा किया गया। मेले में कई सांस्कृतिक कार्यक्रमों को प्रस्तुत करने की भी तैयारी है, जहां अपनी कला को पेश करने ससुराल गेंदा फूल से प्रसिद्ध हुई बॉलीवुड गायिका श्रद्धा पंडित की टीम पहुंचेगी। पर्यटन विभाग ने हर साल के मुकाबले मेले को और भी आकर्षित बनाने के लिए कई भव्य तैयारियां भी की है। मेले को लेकर डीएम द्वारा बताया गया कि इस बार मेले में पहले के मुकाबले कई अलग चीजें की गई हैं, जिसके तहत बुक फेयर लगवाने, पैनल डिस्कशन करवाने, टॉक शो का आयोजन आदि करवाने की तैयारी है। इसके अलावा आजकल लोग सोशल मीडिया पर काफ़ी एक्टिव रहते हैं। सोशल मीडिया के जरिए चीज़ें हर लोगों तक पहुंचती हैं। लोगों के बीच इन दिनों तो रील्स का काफ़ी ट्रेंड भी है, इसलिए मेले का महत्व लोगों तक पहुंच सके और बाकी लोग भी इसके बारे में जान सके, इसलिए मेले का रील्स बनाकर सोशल मीडिया पर भी डाला जा रहा। इस बार आपको मेले में आर्ट एंड क्राफ्ट विलेज भी देखने को मिलेगा, जहां खादी समेत हस्तशिल्पियों के कई छोटे स्टॉल लगे होंगे। मेले में 24 घंटे तक निर्बाध बिजली मिलेगी, ताकि लोगों को किसी प्रकार की परेशानी का सामना ना करना पड़े। इस मेले का थिएटर भी लोगों के बीच काफी प्रसिद्ध होता है, जिस वजह से यहाँ की सुरक्षा के लिए कैमरे लगाने के निर्देश दिए गए हैं। लेकिन विश्व भर में पशु मेले से प्रसिद्ध इस मेले में इस बार भी हाथी और अन्य वन्य प्राणियों की खरीद बिक्री या किसी तरह के व्यापार पर रोक रहेगी। हाथियों का आदान प्रदान आप किसी भी दान या अन्य रूप से नहीं कर पाएंगे। वातावरण को ध्यान में रखकर मेले में सिंगल यूज प्लास्टिक और थर्मोकोल से बनी चीजों पर भी रोक रहेगी। साथ ही इस बार आप यहां किसी प्रकार के अस्त्र शस्त्र भी नहीं खरीद पाएंगे। व्यवस्था के अन्य इंतजाम में संपूर्ण मेला क्षेत्र में सीसीटीवी कैमरे लगाए जाएंगे। मेला क्षेत्र में जोन को बांटे जाएंगे और अस्थायी थाना और पुलिस तैनाती के साथ ही जिला प्रशासन भी सुरक्षा व्यवस्था में सख्त रहेगी। सुरक्षा व्यवस्था को लेकर सारण एसपी गौरव मंगला द्वारा बताया गया कि मेला क्षेत्र में व्यापक सुरक्षा का इंतजाम किया गया है, जहां करीब 1900 सिपाहियों और 500 पुलिस अधिकारियों को तैनात किया गया। इसके साथ साथ बम डिस्पोजल विभाग, स्वान दस्ता, एसडीआरएफ और एनडीआरएफ की टीम भी रहेगी। अन्य दूसरी समस्या के लिए बड़े अधिकारियों का नंबर भी उपलब्ध करवाया जाएगा। इस बार सबसे अच्छी बात यह है कि जो पुलिस बल और अधिकारी होते थे उनके रहने की व्यवस्था स्कूल में रहती थी, लेकिन इस बार इनके रहने की व्यवस्था टेंट में ही की गई है। साथ ही मेले में लगे सांस्कृतिक पंडाल में अस्थायी पर्यटक सूचना केंद्र का निर्माण भी हुआ है। इस पर्यटक सूचना केंद्र में आने वाले पर्यटकों की सुविधा के लिए गाइडों की भी प्रतिनियुक्ति की गई है और इनके ठहरने के लिए 10-20 कॉटेज का निर्माण बिहार राज्य पर्यटन विकास निगम द्वारा पर्यटन ग्राम में करवाया गया है। इस 20 कॉटेज में पर्यटकों को 5 स्टार होटल जैसी सुविधाएं उपलब्ध करवाई जाएंगी, जिसका किराया पच्चीस सौ रुपये होगा।
इसके अलावा जो कपल टूर पैकेज है उनसे छः हजार रुपये लिए जाएंगे। यह टूर पैकेज एक रात और दो दिन का होगा। सुविधा में इन्हें घूमने के लिए इटियोस एसी वाहन भी उपलब्ध करवाए जाएंगे और खाने की सुविधा में ब्रेकफास्ट से लेकर लंच, डिनर, स्नैक्स और पानी तक की सुविधा दी जाएगी। साथ ही उन्हें मेले और इस क्षेत्र के बारे में बताने के लिए टूरिस्ट गाइड भी होंगे। इस पैकेज में घूमने के समय अवधि की बात करें तो आर ब्लॉक स्थित होटल कौटिल्य विहार से सोनपुर के लिए दोपहर 12 बजे वाहन प्रस्थान करेगी। फिर पहले दिन हरिहर नाथ मंदिर में इन्हें दर्शन के लिए ले जाया जाएगा। उसके बाद पर्यटक ग्राम में सांस्कृतिक कार्यक्रम में इन्हें ले जाया जाएगा। उसके अगले दिन मेला घुमाते हुए दोपहर बिताकर साढ़े तीन बजे के करीब वाहन पटना की तरफ लौट जाएगी। इसके अलावा मेले में तेईस डॉक्टरों की प्रतिनियुक्ति स्वास्थ्य विभाग द्वारा की गई है, जहां अलग-अलग बीमारियों के डॉक्टरों को बुलाया गया है। क्योंकि सोनपुर मेले में सारण जिले के स्वास्थ्य समिति ने स्वास्थ्य स्टॉल को लेकर डॉक्टरों को प्रतिनियुक्त करने का आग्रह किया था, जहां लोगों को औषधि, स्त्री रोग, शिशु रोग, सर्जन, ईएनटी और नेत्र रोग के चार-चार डॉक्टर रहेंगे। इसमें कुछ डॉक्टरों को सारण जिले में तो कुछ डॉक्टरों को तिरहुत कमिश्नरी से बुलाया गया है। मेले का समापन 26 दिसंबर को होगा। आज के लिए फिलहाल इतना ही। हमारे साथ बने रहने के लिए आपका धन्यवाद।